A very warm welcome to all of you. I am Nirupama. Divine feminine का एक बहुत बड़ा कंसर्न है कि जब एंड स्पेशली जो अपनी ट्वेंटीज़ या थर्टीज़ में हैं और अब वो एक, अगर हम सोशल नॉर्म्स के हिसाब से देखें तो वो एक मैरिजेबल एज में है, उनकी फैमिली उनके ऊपर दबाव बना रही है कि आप आप शादी की कर लीजिए। और ये कोई भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं कि आप Twinflame Journey में ही हैं, हो सकता है आप नहीं भी हैं तो भी आपकी कुछ डिफरेंट प्रायोरिटीज़ हैं, आप कुछ और करना चाहते हैं अपने लाइफ में, या आप एक ऐसे पार्टनर का इंतज़ार कर रहे हैं जहां आप क्लिक कर सकें, जहां आप ये सोच सकें कि हाँ अब मैं तैयार हूँ। और जो Twinflame Journey में है, अगर आप अपने डिवाइन काउंटर पार्ट से मिल चुके हैं, वो अभी कमिटमेंट देने के लिए तैयार नहीं है, या आप अभी अनहील्ड स्टेज में हैं, सेपरेशन में हैं, या व्हाटएवर, तो ऐसी स्थिति में क्या करें? और यहाँ पर सबसे बड़ा डिलेमा तब क्रिएट होता है जब जो फेमिनिन्स हैं अगर वो फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट नहीं हैं, तो उनको ये डराया धमकाया जाता है कि हम आपको you know आपको घर छोड़ना पड़ेगा, या तो अब we can not look after you, because obviously जो भी uh, आपके फाइनेंसेस को कंट्रोल करेंगे एक हद तक कंट्रोल उनके हाथ में होता है, या इमोशनल, मेंटल, किसी भी तरह का कंट्रोल। तो हमें क्या करना चाहिए? क्योंकि जब हम अपने पेरेंट्स के साथ या अपने नियर एंड डियर वंस के साथ इस जर्नी के बारे में डिस्कस करते हैं तो उनका जो रिएक्शन है वो बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, डिफरेंट होता है, और वो इस चीज़ को टोटल एंड कंप्लीट डिनाई करते हैं। कभी तो यहाँ तक स्थिति पहुँच जाती है कि वो अपने बच्चों को, गर्ल्स को ये बोला जाता है कि आपको एक साइकोलॉजिस्ट की ज़रूरत है और आप किसी बहकावे में, किसी इल्यूजन में घूम रहे हैं। तो सबसे पहले माय डियर फ्रेंड्स, आप लोगों को ये समझना पड़ेगा कि आप कौन हैं, आपके क्या अधिकार हैं, आपका क्या ट्रूथ है, और आपके अंदर कितनी क्षमता है अपने उस ट्रूथ में खड़े होने की। फर्स्ट ऑफ ऑल एक एक करके इस टॉपिक को, you know whatever my experience is actually, जो भी मेरा पर्सपेक्टिव है इस चीज़ को देखने का या जिस तरह से मैंने डील किया, मैं आपके साथ वो शेयर करूँगी।
सबसे पहले तो आपको सबको अपनी इस जर्नी के बारे में बताने की ज़रूरत नहीं है, अनलेस इट इज़ इम्पॉर्टेंट. जैसे कि अब आप इस स्थिति में पहुँच गए हैं कि हाँ, आपको अपने पेरेंट्स को बताना है क्योंकि वहाँ से pressure है, तो आपको पूरी नरेशन देने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ बताना पड़ेगा। तो आप बता सकते हैं कि कोई है जिसको मैं पसंद करती हूँ और, अ, मैं उन्हीं के साथ शादी करूँगी। इसके बाद जो भी उनका रिएक्शन है उससे आपको घबराना नहीं है, या जब भी आप अपनी बात को रखें तो आप विदाउट एनी एक्सपेक्टेशन रखें, क्योंकि आपकी कॉन्शियसनेस में और उनकी कॉन्शियसनेस में फ़र्क है। आप जिनसे भी ये बातें कर रहे हैं, अगर वो आपकी कॉन्शियसनेस में नहीं है, हायर कॉन्शियसनेस में नहीं है, तो ये बट ऑब्वियस है कि थ्री डी कॉन्शियसनेस वाला एक पर्सन इस जर्नी की डेप्थ को या इस जर्नी के बारे में नहीं जान पाएगा। उनको कोई एक्सपीरियंस ही नहीं है इस चीज़ का। एज अ पेरेंट उन्होंने जो सीखा है, you know, क्या सीखा है उन्होंने कि उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अपने बच्चों को, स्पेशली गर्ल्स को, उनको सेटल डाउन करना है। अब एक वो सर्टेन एज में आ गई हैं तो उनका कोई एक ऐसा, अ, पर्सन चाहिए उनकी लाइफ में जो उनको प्रोटेक्ट कर सके, उनको सेव कर सके। अ, जब when parents, uh, won't be around then who will look after you. तो अगर आप उनकी इंटेंशन को देखेंगे तो उनकी इंटेंशन प्योर है, लेकिन जो उनका तरीका है वो इस सोशल नॉर्म्स के साथ जुड़ा हुआ है जो उन्होंने थ्री डी में सीखा है। आप जहाँ से आ रहे हैं, आप एक हायर पर्सपेक्टिव से चीज़ों को देख रहे हैं, तो यहाँ पर आप ही हैं जो इस सिचुएशन में भी हार्मनी क्रिएट करेंगे। और अगर आपने मेरी लास्ट वीडियो देखी है तो वहाँ भी जो हमने फोर कीज़, अ, के बारे में बात की है, उसमें वन की इज़ हार्मनी। यहाँ पर आप हार्मनी कैसे क्रिएट करेंगे? आप सिर्फ उनको बताएंगे और वो जो भी कहते हैं उसको सिर्फ और सिर्फ ये समझकर कि ये उनका पर्सपेक्टिव है, उनको जज नहीं करेंगे, उनके साथ कोई झगड़ा नहीं करेंगे, उनके साथ कोई भी अपने मन में उनके लिए कोई भी गलत भावना नहीं पैदा करेंगे। आप उनको ब्लेस करेंगे, आप उनको, अ, जो भी, अ, you know, क्योंकि जिस जगह आज आप हैं वहाँ आप बहुत मेहनत करने के बाद पहुँच रहे हैं, अपने ऊपर काम करने के बाद पहुँच रहे हैं। आप भी वहीं थे जहाँ आपकी फैमिली या पेरेंट्स जो इस चीज़ को नहीं समझ पा रहे हैं वो अभी हैं। वो किस चीज़ से ऑपरेट कर रहे हैं? फियर से, पेन से, अपनी ओल्ड बिलीफ सिस्टम से, अपने कार्मिक पैटर्न्स से, अपनी जो है, जो भी उन्होंने अभी तक सीखा है उससे, अपने एंसेस्ट्रल पैटर्न से जो है, क्योंकि पीढ़ी दर पीढ़ी अभी तक यही चलता आ रहा था और यही उन्होंने देखा था, यही उन्होंने सीखा था और यही उन्होंने अपने ऊपर अप्लाई किया था, राइट? तो उनके लिए ये बिल्कुल सही है। और जब आप इससे कुछ भी डिफरेंट बात करेंगे, जब आप इससे कोई भी डिफरेंट पर्सपेक्टिव रखेंगे, तो ये उनकी कैपेसिटी नहीं है कि वो इसको अंडरस्टैंड कर पाएंगे। लेकिन ये आपकी कैपेसिटी है, क्योंकि आपने वो फियर्स देखे हैं क्या होते हैं, आपने वो पेन देखा है क्या होता है, आपने वो वूंड्स देखे हैं क्या होता है, और आपने देखा है कि जब आप ओल्ड बिलीफ सिस्टम के साथ थे तो आप भी ऐसा ही सोचते थे, ऐसा ही करते थे और यही आपकी थिंकिंग थी। तो यहाँ जो हार्मनी क्रिएट करनी है वो आपको क्रिएट करनी है, because you can understand them, they can not understand you. अब आता है कि आपके एक्शंस क्या होने चाहिए। आपके actions, as I explain in each and every one of my video, तो आपको ये समझना पड़ेगा कि Twinflame journey क्या होती है या एक डिवाइन फेमिनिन क्या होती है। इट्स नॉट नेसेसरली कि आप Twinflame journey में हैं तभी एक डिवाइन फेमिनिन बनेंगे, नहीं। डिवाइन फेमिनिन टोटल इंडिपेंडेंट होती है और इंडिपेंडेंस का मतलब कुछ और नहीं है। इंडिपेंडेंस का मतलब है free of past experiences, free of past wounds, free of past belief system, free of 3D consciousness, free of limitation, limited thinking. ये है divine feminine, free of fears. तो अगर आपको ये फियर आ रहा है कि वो आपको डिस्कार्ड कर देंगे या डिसओन कर देंगे, तो my dear divine feminine, first आपको खुद को एक्सेप्ट करना है। जब आप खुद को एक्सेप्ट करेंगे तो आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपको कौन डिसोन करेगा। अगर आप अपने ट्रूथ में खड़े होंगे तो टुडे और tomorrow everybody will accept you, क्योंकि आप अपने आप को एक्सेप्ट कर रहे हैं। अगर आप अपने आप को रिजेक्ट करते रहेंगे, अपने आप को दूसरों की नज़रों से देखते रहेंगे, वो मेरे बारे में क्या सोचता है। यहाँ पर एक जो हमारा ग्रुप है उसमें एक डिस्कशन ये भी हुआ कि एक डिवाइन फेमिनिन को जब वो अपने डिवाइन मैस्कुलिन से मिलती थी तो किस तरह से उसको यू नो लुक डाउन किया जाता था, किस तरह से जो उनके नेबरहुड था या किस उन्होंने उस उनको गलत तरीके से देखा या गलत बातें बोली गई उनके बारे में। आपको कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ इसको देखना है कि ये थ्री डी कॉन्शियसनेस है और वो इसी से ऑपरेट करेंगे। आज जो हम ट्रांसफॉर्मेशन की बात कर रहे हैं वो क्या ट्रांसफॉर्मेशन है? आपकी कॉन्शियसनेस। इन आज धर्म और जाति के नाम पर क्या-क्या हो रहा है वो मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है। जो सोशल नॉर्म्स के नाम पर क्या-क्या हो रहा है, आजकल हम गॉड को कभी कलर से आइडेंटिफाई करते हैं, कभी शेप से आइडेंटिफाई करते हैं, कभी नेम से आइडेंटिफाई करते हैं। I don't think so any more you think that way, right? तो आपको अपनी नज़रों से सब चीज़ों को देखना है, आपको अपने, अ, अ, एनर्जी फील्ड में रहना है, आपको अपने पर्सपेक्टिव से खुद को देखना है और खुद की रिस्पेक्ट करनी है और खुद को एक्सेप्ट करना है। और जब आप ये सब चीज़ें, what was the four keys? Unconditional love, joy, harmony and abundance. That is the true nature of divine feminine. और जिस दिन आपके पास ये चारों कीज होंगी, यू वोंट बी बॉदर्ड कि कौन क्या सोचता है, क्या करता है, क्योंकि जब हम अपने सच्चाई में खड़े होते हैं तो हम गॉड के साथ होते हैं और उस टाइम हमें कोई डर नहीं होता कि कौन हमें रिजेक्ट करेगा और कौन हमें एक्सेप्ट करेगा, because you are standing in the light of your own soul. And as I said, आज नहीं तो कल every soul will come there in that light, because that is our true nature. So अगर आज हम हैं, कल वो भी होंगे, लेकिन उस टाइम के लिए जितना वहाँ तक पहुँचने के लिए उनको टाइम लगेगा, you have to bring harmony, joy and peace in those situations. You have to take the responsibility. Never underestimate the real purpose of this journey, of twin flame journey or spiritual journey. This is one of the same thing. आप यहाँ पर खुद को ट्रांसफॉर्म करने आए हैं from ego to your soul light.
आपका मकसद किसी को प्लीज़ करना या किसी की पीछे चलना नहीं है। आपको अपनी राह खुद बनानी है, आपको अपने पाथ खुद चुनना है, आपको अपने डिसीजंस खुद लेने हैं। और ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप अपने आप को इमोशनली, फाइनेंशियली, मेंटली इंडिपेंडेंट करें। और जब तक आप इस सिचुएशन में नहीं आएंगे तब तक आप इन डिलेमास में फंसे रहेंगे, इसमें पेन फील करते रहेंगे और गोल गोल घूमते रहेंगे। जिस दिन आपको अपनी जर्नी की क्लैरिटी पता चल गई, उस दिन सबसे पहले तो आपका ये क्वेश्चन ख़त्म हो जाएगा, हमारा यूनियन कब होगा, क्योंकि अब आपका जो फोकस है, जो एम है आपको लाइफ का, वो आपके सामने बिल्कुल क्लियर होगा कि आपका इस जर्नी का एम है total and complete transformation of your consciousness, from 3D consciousness, from lower consciousness to higher consciousness. And you will come in non-judgmental space, in a space where you will be always in love, peace and harmony, regardless whatever is happening outside. वो आपको इफ़ेक्ट नहीं करेगा। तो अगर आप किसी भी तरह से इफ़ेक्टेड हैं, आप औरों को चेंज नहीं कर सकते। आप खुद के अंदर जाइए और आप पूछिए खुद से कि आपको क्या चीज़ बॉदर कर रही है, क्या इफ़ेक्ट कर रहा है। और ये आपका राइट है कि आप चुनें कि आपका पार्टनर कौन है। It's not only you know the spiritual consciousness is all about. It's, अगर हम देखें जो हमारा अपना कॉन्स्टिट्यूशन है, that gives you that right. तो इसमें किस बात का डर है अपना राइट चुनने में? आप जब अपने लिए खड़े होते हैं, उससे अगर कोई हर्ट हो रहा है, उससे अगर कोई डिसरिस्पेक्टेड फील करता है, उससे अगर कोई कुछ भी फील करता है, that is their problem, not your problem. The only thing you have to do at that time, don't जज them, because they don't understand what they are doing, but you understand what you are doing. So you have to bring that clarity in your life that what is your life all about. और जिस दिन आप क्लियर हो जाएंगे, this is not the journey to you know, have a partner, get married, have a very, you know, uh, <laughs> romantic life. This is a journey of higher vision. This is a journey of God consciousness. So focus on the right things and think about that why you have come here, what you are supposed to do. और जैसे जैसे आपकी विजन क्लियर होगा, जैसे जैसे आप अपने अंदर आपकी क्लैरिटी आएगी, आपको बाहर से कोई भी प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी। And that's all I want to tell each one of my friend every time आपके सामने ये सिचुएशन आए जहाँ आपको चूज़ करना है, choose your integrity, choose love for yourself, choose your heart desire. और जब आप ये चूज़ करते हैं तो आप किसी के लिए भी कुछ भी गलत नहीं कर रहे हैं। You are not disrespectful towards anybody. You need not to control anyone. आप औरों को नहीं बताएंगे कि आपको उनको क्या करना है, लेकिन आप अपनी लाइफ में अपने डिसीजन अपने लिए खुद लेंगे और ये आपका राइट है। This is free will of every soul, what they want to choose. Even God don't interfere in that, in your free will. When God has given you that power and that right, so none of anyone else, you know, no one else, sorry, can take away that right from you.
और अगर अभी भी आपका भी ये विजन है कि आपको एक ऐसी शादी करनी है जहां आपको provide किया जा सके, आपकी सेफ्टी, आपकी प्रोटेक्शन, आपकी फाइनेंसेस, जो भी आप चाहते हैं वो आपको कोई provide करे और ये आपको चाहिए, तो आपको भी बहुत हीलिंग की ज़रूरत है। ये जर्नी आपने चुनी है ये सीखने के लिए that nobody is your provider. आपको सब चीज़, चाहे वो आपके फाइनेंसेस हैं, चाहे वो आपकी प्रोटेक्शन है, चाहे वो आपकी लव है, एक्सेप्टेंस है, रिस्पेक्ट है, वो सब चीज़ आपको अपने अंदर ढूंढनी है और उसके साथ खड़ा होना है। And that is completeness, that is oneness, that is the vibration of God, whole and complete. और जब आप इस स्पॉट पे पहुंचते हैं तब आप कहीं भी कुछ भी ऐसा नहीं ढूंढ रहे होंगे कि आपको कोई कंप्लीट करे।
And that is the spot of union. So सबसे पहले आप अपनी कॉन्शियसनेस क्लियर कीजिए कि आपको क्या चाहिए, क्योंकि आपकी Twinflame journey में आपके डिवाइन काउंटर पार्ट भी तभी आपके साथ यूनियन में आएंगे जब आप अपनी होल एंड कंप्लीटनेस में होंगे।
So my dear divine feminines, keep moving ahead in your light, in your power, in your integrity. आपको सिर्फ और सिर्फ एक बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप कोई डिसीजन लें अपने लिए, वो डिसीजन किसी और की will pay based नहीं होना चाहिए, राइट? क्योंकि बहुत बार ये भी, अ, बोलते हैं कि मैम हमारे डिवाइन काउंटर पार्ट हमें कमिटमेंट नहीं दे रहे, तो अब क्या करें, हम शादी कर लें क्या? ये आपका डिसीजन है कि आपको शादी करनी है या नहीं, कोई आपको कमिटमेंट दे रहा है या नहीं दे रहा है, इट डजेंट मैटर। ये फ्रीडम नहीं है, ये आप एक जगह से उठ के दूसरी जगह, अ, एक, अ, आपकी फैमिली वाले pressure बना रहे हैं, और क्योंकि आपके डिवाइन काउंटर पार्ट अगर आपको कमिटमेंट नहीं दे रहे हैं तो अब आपको लगता है कि अब हमें शादी कर लेनी चाहिए। नहीं, आपका डिसीजन होना चाहिए मैं क्या चाहती हूँ। अगर आप शादी करना चाहते हैं तो आप जाइए, चाहे आपके डिवाइन काउंटर पार्ट, अ, आपको कमिटमेंट दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं। Your soul, uh, may be like, uh, want to experience something, तो ये आपका डिसीजन है। अगर आप शादी करना चाहते हैं तो आप शादी कीजिए। अगर आपको आपकी सोल को कुछ एक्सपीरियंस करने हैं तो लेट इट बी। लेकिन अगर आप नहीं चाहते तो आप नहीं चाहते। आप सिर्फ इसलिए मना नहीं करेंगे या हाँ नहीं करेंगे कि आपके डिवाइन काउंटर पार्ट आपको कमिटमेंट दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं। I think I am clear, right? This is your decision. It should not base on anybody else, whether it's, it's your family, your parents, your, uh, divine counterpart, whosoever. And that is your real power. जब आप किसी भी चीज़ से इफेक्टेड नहीं होते हैं। So be committed to your own self, be committed to your own journey, and keep transforming yourself from your ego self to your soul self. क्योंकि जैसे जैसे हम सोल की पावर में आते हैं, we become very powerful. ये जो डर है, ये जो डिलीमाज हैं, ये जो, you know, डार्कनेस है, वो वहाँ पर नहीं होती। We very easily we express ourselves, very easily we do things और ना ही हम तब इतने पावरफुल होते हैं कि हम औरों को भी कंट्रोल नहीं करते, हम औरों को भी जज नहीं करते, हम उनके एक्शन से भी परेशान नहीं होते। And that is the characteristic of real divine feminine. So bless you all. When you are in your soul light, you are standing next to God. You are in God's light. You are protected, you are guided, and you are supported. Thank you very much, each and every one of you, to connect with me on this platform. और 25th दिसंबर से 2nd जैन तक हम every day evening 7 PM, क्योंकि most of the time people are working and by that time they come back home, so 7 PM हम हीलिंग वर्क करेंगे। We'll heal through guided meditations and whatever come up, whatever I'll be guided for, I'll share with you. I'm looking forward to connect with you all. So block your time from 7 p.m. onwards, maybe 30-45 minutes. Okay? Look after yourself. Keep your priorities right and stand in your integrity. See you all soon.